नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है बिकॉज आज हम डिस्कस करने वाले हैं Afghanistan के बारे में। देखो भाई, पिछले कुछ टाइम से ना हम ऐसी ऐसी कंट्रीज के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं जो बफर जोन्स बन चुकी हैं वेस्टर्न पावर्स का। जैसे हमने बात किया था सीरिया की, हमने लीबिया की भी बात की है, हमने इससे पहले इराक की बात की थी। अब यहाँ आज हम Afghanistan की बात जो करने वाले हैं, ये एक ऐसी कंट्री है जिसमें से वेस्टर्न पावर्स को भागना पड़ा, यानी कि वापस जाना पड़ा, और इस कंट्री को कोई भी जीत नहीं पाया। देखो, एक चीज इस वीडियो के पहले मैं बहुत ज्यादा क्लियर कर देना चाहता हूं आपको कि इस वीडियो में हम बिल्कुल भी हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से कोई चीज नहीं देखेंगे कि हिस्ट्री में ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, वो मैं फैक्ट्स आपको नहीं बताऊंगा, वो आपको हर जगह कहीं भी मिल जाएगा। हम इस वीडियो को एक एनालिसिस बेस्ड वीडियो बनाने वाले हैं जहां पर हम आज के प्रेजेंट डे में Afghanistan की रेलेवेंस क्या है और इन वेस्टर्न पावर्स के Afghanistan से जाने के बाद एशिया में जो जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस है Afghanistan की वो कितनी जरूरी है, वो कितना ज्यादा बढ़ गई है, वो चीज हम देखेंगे। जो बड़े-बड़े मेजर पावर्स हैं एशिया के अंदर में, जैसे रशिया, जैसे चाइना, जैसे इंडिया, उन तीनों कंट्रीज के लिए Afghanistan क्यों इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस है। Afghanistan में जो तालिबान की सरकार बनी है उसको कोई भी रिकॉग्नाइज नहीं करता, स्टिल ये सारी कंट्रीज उनके नेताओं से मिल रही हैं। जैसे इंडिया उनको हेल्प कर रहा है किसी ना किसी तरीके से, चाइना उनसे डील कर रहा है, रशिया उनकी हेल्प कर रहा है। ये सारी कंट्रीज इतना इंटरेस्टेड हैं क्यों Afghanistan में? क्योंकि अगर वेस्टर्न मीडिया के हिसाब से आप देखो तो Afghanistan तो एक डिस्टर्ब्ड स्टेट है या एक डेड स्टेट भी कहा गया उसको वॉशिंगटन पोस्ट द्वारा। तो फिर भी Afghanistan की इतनी ज्यादा रिलेवेंस क्यों है, वो आज आपको इस वीडियो के बाद समझ में बहुत अच्छे से आ जाएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है theIAShub टीम की तरफ से that theIAShub team has brought its achievers batch, और इस अचीवर्स बैच में 100 स्टूडेंट्स को पिक किया जाएगा Scholarship टेस्ट के बेसिस पर, और ये पूरा बैच MK sir and team की गाइडेंस में चलेगा। जो भी 100 स्टूडेंट्स होंगे वो डायरेक्टली मेरे से कनेक्ट करके मेंटोरशिप ले सकते हैं। 60% तक का, अ, Scholarship आपको इस बैच के अंदर में मिल जाएगा। ये बैच सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए है। तो अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो या इस बैच के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दिया है, उस लिंक पर जाकर के आप अपना फॉर्म फिल कर दीजिए, theIAShub टीम आपको रीच आउट कर लेगी। Now let's start our video. सबसे पहले तो देखो, सबसे बेसिक चीज कि Afghanistan की अगर आप लोकेशन देखोगे सो हियर इज Afghanistan, और ये बिल्कुल एपी सेंटर में है पूरे एशिया के मेजर पावर्स के। ये जो सेंटर है यहाँ पर आपको ऊपर रशिया मिलेगा, बगल में चाइना मिलेगा, नीचे इंडिया मिलेगा। तो ये एपी सेंटर जो है Afghanistan का, इसके थ्रू क्या होता है कि ये रशिया को और इंडिया को कनेक्ट करता है। पहली चीज तो Russia and India are two very good allies. Then ये सीधा सीधा चाइना को किससे कनेक्ट कर रहा है, ईरान से कनेक्ट कर रहा है। And you know that Iran, Russia, China का अपना ही एक एक्सेस है, और Iran is a very good ally to China also. Now अगर आपने आप जियोपॉलिटिक्स में इंटरेस्ट रखते होगे तो इतनी बात आपको पता होगी कि रशिया का अभी क्या हुआ है कि जो डिपेंडेंस है चाइना के ऊपर वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। एंड नाउ आपको पता होगा कि रशिया सेंट्रल एशिया में बहुत ज्यादा पकड़ रखता था, बिकॉज जो मोस्टली कंट्रीज हैं किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, ये सारी रशिया के पार्ट हुआ करती थी जब यूएसएसआर था, और यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के बाद ये सारी अलग कंट्रीज बन गई। लेकिन फिर भी मॉस्को यानी कि रशिया का बहुत बड़ा दबदबा था इन सारी कंट्रीज के अंदर में, और सेंट्रल एशिया में पूरी रशिया की पॉलिटिक्स जो है वही चलती थी। लेकिन अभी जब से रशिया का थोड़ा इकोनॉमिक वीकनेस आई है वॉर में जाने के बाद यूक्रेन से, तो आपको पता है कि रशिया बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हो गया चाइना के ऊपर। एंड शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू चाइना ने इन सारी सेंट्रल एशिया की कंट्रीज को अपने साइड करना शुरू कर दिया है, और ये सारी कंट्रीज नेचुरल गैस जो है पाइपलाइन के थ्रू चाइना में भेजने भी लगी हैं। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू चाइना ने अब सेंट्रल एशिया की कंट्रीज में बहुत ज्यादा इन्वेस्ट कर दिया है।
तो नाउ रशिया जो है वो ओवर डिपेंडेंट नहीं होता होना चाहता चाइना पे, एंड इसलिए Russia has started to tilt very much towards India and you have seen this in the past. तो रशिया को अगर इंडिया से कनेक्ट करना है तो Afghanistan is the centre of that, और चाइना को अगर ईरान से कनेक्ट करना है then also Afghanistan is the centre of that. तो अब सबसे पहले तो अब ये चीज तो एक बेसिक ओवरव्यू है पूरे Afghanistan की इंपॉर्टेंस का। अब एक एक करके सारी कंट्रीज को पिक करके मैं आपको इंपॉर्टेंस समझाने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले हम पाकिस्तान को पिक करते हैं। अगर पाकिस्तान की देखें, एक सेकेंड, ये वाला जो पार्ट है ये इलीगली ऑक्यूपाई किया पाकिस्तान ने, तो इसको पहले मैं करेक्ट कर देता हूँ। ये इंडिया का पार्ट है, पाकिस्तान ने इसको इलीगली ऑक्यूपाई किया है, वो पीओके है, to be very clear. Now अब पाकिस्तान के लिए ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है आज की डेट में, अगर आप देखोगे पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि उसके बॉर्डर डिस्प्यूट है इंडिया के साथ, और इंडिया के साथ जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं तो पाकिस्तान के जो भी मिलिट्री बेसेस है, सपोज ये मिलिट्री बेसेस हैं पाकिस्तान के, वो सारी इंडिया के मिसाइल्स की बहुत ज्यादा रेंज में है, because both are very neighbouring countries, और इंडिया बड़ी है टेरिटरी वाइज, तो इंडिया के पास एक पूरा एक्सटेंशन है, ठीक है, वो रिट्रीट करके वापस से रैली करके आ सकते हैं, बट पाकिस्तान के पास वो अपॉर्चुनिटी नहीं है, वो लेवरेज नहीं है। तो पाकिस्तान जो है वो Afghanistan के एरिया को अपना नेचुरल एक्सटेंशन की तरह यूज करके और इसकी आर्मी यहाँ पर रिट्रीट करके वापस से इंडिया के अगेंस्ट रैली कर सकती है। इसलिए पाकिस्तान के लिए Afghanistan काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। अब इंपॉर्टेंस के साथ साथ Afghanistan जो है काफी ज्यादा डिस्टर्ब भी करता है पाकिस्तान को। रिसेंटली आपने देखा होगा डिस्टर्ब कैसे करता है, उसके पीछे रीजन क्या है कि जो Afghanistan की आप देखोगे ये वाला जो पाकिस्तान से बॉर्डर लगने वाला एरिया है, यहाँ पर रहती है पश्तून ट्राइब्स। अब पश्तून ट्राइब इधर भी रहती है और पाकिस्तान का जो ये वाला हिस्सा है यहाँ पर भी रहती है। अब ये जो पश्तून ट्राइब्स हैं बेसिकली क्या है कि ये डूरंड लाइन से पूरा Afghanistan और पाकिस्तान का बॉर्डर डिवाइड किया गया था। तो ये जो यहाँ पर जो ट्राइबल्स पश्तून रहते हैं उस डूरंड लाइन को मानते ही नहीं है कि ये एक्चुअल बॉर्डर है, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ना उनके कम्युनिटी को देखा गया, ना उनके घर बार देखे गए, बीच में से सिर्फ एक पेपर लेकर जैसे लाइन खींच देना होता है वैसे खींच दिया और डूरंड लाइन बना दिया, ऐसा थोड़ी बॉर्डर होता है। हमारी आधी कम्युनिटी इधर हो गई, आधी कम्युनिटी इधर हो गई, तो बहुत ईजिली ये लोग इधर चले जाते हैं बॉर्डर क्रॉस करके और इधर चले जाते हैं। और इसकी वजह से क्या होता है कि पाकिस्तान के अंदर में काफी ज्यादा इन्फिल्ट्रेशन होता है और डिस्टर्बेंस भी होता है। नाउ कोई भी बड़ा घटना करके या कोई भी बड़ा कांड करके पाकिस्तान में ये लोग बॉर्डर क्रॉस करके बहुत ईजिली, बिकॉज ये ट्राइब्स जो हैं ये इनको सपोर्ट करती है, बिकॉज सब एक ही फैमिली के हैं, सारे पश्तून हैं, इधर भी इधर भी, तो ये पश्तून जो है वो बॉर्डर क्रॉस करके Afghanistan में जाके शरण ले लेते हैं। एंड Afghanistan की गवर्नमेंट अगर आप देखोगे तालिबान गवर्नमेंट, वो भी जो है पश्तून्स को काफी ज्यादा सपोर्ट करती है। सो, इसलिए ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी डिस्टर्बेंस भी बन के आ जाती है। देखो पाकिस्तान के लिए ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो इंडिया वाला जो बॉर्डर है वहां पर डिस्टर्बेंस रहती है और वहां से बहुत परेशानी होती है पाकिस्तान को। नेक्स्ट अगर Afghanistan से भी डिस्टर्बेंस हो जाएगी, एक और फ्रंट खुल जाएगा पाकिस्तान का, तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा इशू है। तो एक जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस भी है Afghanistan की जो पाकिस्तान को हेल्प कर सकती है, but at the same time Afghanistan एक उनके लिए बहुत बड़ी समस्या भी बनकर के सामने आ रहा है। तो अब Afghanistan का ना आप मोस्टली कंट्रीज से देखोगे तो वो डबल साइडेड डैगर है Afghanistan एक तरीके से। आप रशिया में भी देखोगे, चाइना में भी देखोगे, इंडिया में भी देखोगे, तो जितनी ज्यादा Afghanistan हेल्प करने वाला है उतना ही ज्यादा मुश्किल भी क्रिएट कर सकता है Afghanistan. तो इसीलिए Afghanistan बहुत सेंसिटिव लोकेशन है सारी एशिया की कंट्रीज के लिए।
अब मेजर पाकिस्तान की बात तो हमने कर ली, अब मेजर इस वीडियो के अंदर में हम तीन कंट्रीज को पिक करेंगे, रशिया, चाइना एंड इंडिया, और उनके पर्सपेक्टिव से Afghanistan की इंपॉर्टेंस को समझने की कोशिश करते हैं। Now let's pick up a simple map and इस मैप पे समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम पिक करते हैं इंडिया को। नाउ ये जो पीओके वाला रीजन है, ये वाला रीजन आपको पता है कि ये पाकिस्तान ने इलीगली ऑक्यूपाई कर लिया है इंडिया से। अब पाकिस्तान ने जब ये रीजन ऑक्यूपाई किया है इंडिया से, ना आपको एक चीज पता है कि Pakistan is a very good ally to China. अब अगर पाकिस्तान का कोई भी बॉर्डर इशू होता है या कोई भी कभी भी इंडिया की जो फोर्सेस हैं वो पाकिस्तान से डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में आती हैं और चाइना को अगर पाकिस्तान की हेल्प करनी है तो ऑप्शंस क्या हैं चाइना के पास? ऑप्शन चाइना के पास ये है कि वो या तो मैरीटाइम का यूज करके पाकिस्तान तक अपनी फोर्सेस को भेजे, या तो एयर के थ्रू भेजे, बट एयर के थ्रू रडार में आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। और अगर मैरीटाइम यूज करता है चाइना तो मैरीटाइम पे you know कि मलाक्का स्टेट के थ्रू भेजता है, तो वहां पर इंडियन ओशन में इंडिया बैठा हुआ है, अंडमान निकोबार अगेन इंडिया वहां पर सिटिंग है, तो वहां पर भी इंडिया काउंटर काउंटर कर सकता है बिल्कुल चाइना को बराबरी का, और जो सपोर्ट चाइना देना चाहता है पाकिस्तान को वो नहीं दे सकता। तो बाई लैंड सबसे ईजी वे क्या है? बाई लैंड सबसे ईजी वे है कि चाइना के फोर्सेस डायरेक्टली जो है वो पाकिस्तान के अंडर में चली जाए पीओके के थ्रू, और इसीलिए पीओके जो है वो इंडिया के लिए इतना ज्यादा एग्रेसिवली Important है। और आपने देखा होगा पिछले कुछ सालों में इंडिया की गवर्नमेंट जो है वो पीओके के लिए काफी ज्यादा एग्रेसिवली उसको परस्यू कर रही है, और बहुत जल्दी हो सकता है कि पीओके के लिए कोई स्ट्रॉन्ग स्टेप जरूर लेगी Indian government, because Indian government ने इंडियन गवर्नमेंट को साफ साफ दिख रहा है कि चाइना और पाकिस्तान के लिए ये पीओके वाला रीजन बहुत अच्छा बफर जोन हो सकता है। और अगर ये आपने कट कर दिया तो उसके पास जो भी ऑप्शन चाइना के पास बचते हैं पाकिस्तान को हेल्प करने के, वो सारे ऑप्शंस भी ब्लॉक हो जाएंगे। तो this is the only option which Pakistan and China can use. तो ये वाला ऑप्शन अगर इंडिया बंद कर देता है तो दो चीजें होंगी, एक तो पाकिस्तान और चाइना का जो लिंक है वो टूट जाएगा, दूसरा जो इंडिया का लिंक है वो डायरेक्टली किससे बन जाएगा, Afghanistan से बन जाएगा। अब Afghanistan से जब लिंक बनेगा इंडिया का, ये वाला जो हिस्सा Afghanistan से टच हो रहा है इंडिया का, ये लिंक बन जाएगा इंडिया और Afghanistan के बीच में। Now what it will do, एक तो अगर इंडिया को जाना है सेंट्रल एशिया में, अपनी पकड़ बनानी है सेंट्रल एशिया के अंदर, देखो अभी पूरे एशिया में तीन पावर हब्स हैं, एक रशिया है, एक चाइना है, तीसरा इंडिया है। अगर सेंट्रल एशिया में अपनी पकड़ बनानी है जहां पर अभी इंडिया डायरेक्टली रीच नहीं कर पाता है, तो उसके लिए इंडिया को क्या करना पड़ेगा, Afghanistan से अपना बॉर्डर जो है, Afghanistan से अच्छे रिलेशंस अगर इंडिया के हो जाते हैं तो इंडिया डायरेक्टली जो है सेंट्रल एशिया में एक्सेस पा सकता है, and this is a very good opportunity for India. तो I hope आपको अब Afghanistan की इंपॉर्टेंस जो है वो इंडिया के पर्सपेक्टिव से समझ में आ गई होगी, और इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट इतना ज्यादा हमेशा से इंटरेस्टेड रही Afghanistan के अंदर में। जो इंडिया Afghanistan फ्रेंडशिप डैम बनाया, फिर एड्स जो दिए Afghanistan को हमेशा, चाहे कोई भी गवर्नमेंट रहे, चाहे पहले वाली कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी या आपकी तालिबान गवर्नमेंट है, India has always tried to make good relations with Afghanistan due to this strategic point. अब अगर आप दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू देखोगे चाइना का, now China, what China has started to do, China के लिए Afghanistan क्यों Important है, उसके दो रीजन है। पहले आप समझना कि उसका नेगेटिव पर्सपेक्टिव क्या है। देखो चाइना का जो ये वाला पार्ट है ना, वो एक्चुअली में जिनजियांग प्रोविंस है। अब जिनजियांग प्रोविंस जो है वो बहुत डिस्टर्ब्ड प्रोविंस है चाइना के अंदर में, because इस प्रोविंस में रहते हैं यूइगर मुस्लिम्स, और यूइगर मुस्लिम्स जो है आपने देखा होगा 2011 में, फिर 2019 में, फिर 2021 में लगातार प्रोटेस्ट करते हैं चाइनीज गवर्नमेंट के खिलाफ। यूइगर मुस्लिम्स को बहुत ज्यादा वहां पर दबाया जाता है और इसलिए यूइगर मुस्लिम्स जो है वहां पर इतने बड़े मात्रा में प्रोटेस्ट करते हैं, और प्रोटेस्ट करने के बाद वो जो है इस कॉरिडोर के थ्रू चले जाते हैं Afghanistan के अंदर में। अब Afghanistan का जो ये वाला रीजन है जो चाइना से लगता है, ऑलमोस्ट 90 किलोमीटर की ये बाउंड्री है, और ये 90 किलोमीटर की बाउंड्री वाला जो एरिया है, यहाँ पर बेसिकली क्या कौन रहता है, यहाँ पर ताजिक्स और उज़्बेक्स रहते हैं। ताजिक्स और उज़्बेक्स ये दोनों की ना लैंग्वेजेस बहुत सेम है। अब बहुत लोगों को लगता है कि चाइना में जो यूगर मुस्लिम्स है वहां पर रिलीजन का वॉरफेयर है। यूगर मुस्लिम्स बेसिकली रिलीजन को फॉलो करते हैं। चाइनीज एक कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है, कम्युनिस्ट कंट्री है और वहां पर किसी भी रिलीजन को नहीं पूजा जाता है, ऐसा हमको लगता है। बट एक्चुअल में ये बहुत ज्यादा लिंग्विस्टिक इशू भी है। अब पूरा चाइना मंडारिन बोलता है और यूगर मुस्लिम जो है उनकी जो लैंग्वेज है it is very close to Uzbeks and Tajiks. तो लिंग्विस्टिक डिफरेंसेस की वजह से भी ये यूगर मुस्लिम जो है वो प्रोटेस्ट करते हैं। और आप देखो कि चाइना की जो पूरी जनता है, पूरी आबादी है, वो इस वाले हिस्से में रहती है, बट ये यूगर मुस्लिम्स और तिबेटन नेटिव्स जो है वही इस एरिया में रहते हैं। खासतौर से इस एरिया में यूगर मुस्लिम्स रहते हैं और ये एरिया बहुत डिफिकल्ट टेरेन है यहाँ पर रहने के लिए। तो इसलिए जब भी वो कोई बड़ा प्रोटेस्ट करते हैं या जब भी कोई बहुत, 2011 में बहुत बड़ी घटना हुई थी, 3 बम ब्लास्ट हुए थे चाइना के जिनजियांग प्रोविंस के अंदर में, और चाइना ने इसके लिए Afghanistan को जिम्मेदार माना था, क्योंकि ये चाइना का ऐसा कहना था कि यहाँ पर ये लोग ये कांड करके और इन लोगों ने Afghanistan का 90 किलोमीटर का बॉर्डर जो है वो क्रॉस करके Afghanistan में जाकर के इन्होंने शरण ले ली। तो चाइना के लिए Afghanistan एक बड़ी ही डिस्टर्ब्ड प्रोविंस है, मतलब Afghanistan तो चाइना के लिए Afghanistan एक बड़ा ही डिस्टर्ब्ड बाउंड्री है और चाइना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है Afghanistan के इस 90 किलोमीटर के बॉर्डर को लेकर के। और and now you will see कि अगर चाइना, अगर ये पीओके वाला पार्ट इंडिया के पास चला जाता है ना, तो चाइना के लिए ये वाला फ्रंट तो खुला ही खुला है, बल्कि जो फ्रंट Afghanistan वाला है वो हमेशा से खुला रहता है। तो चाइना एक डिस्प्यूट तो इंडिया के साथ फंसा हुआ है, दूसरे डिस्प्यूट Afghanistan के साथ भी है। और अगर Afghanistan comes in a very good relation with India तो वो चाइना के लिए बहुत ज्यादा नुकसान है, बिकॉज ऑलरेडी जो Afghanistan का जो बॉर्डर लगता है चाइना से वो डिस्टर्ब्ड एरिया है बहुत ज्यादा। तो एक तो ये नेगेटिव पॉइंट हो गया। पॉजिटिव पॉइंट क्या है कि अगर Afghanistan की जो गवर्नमेंट होगी वो प्रो चाइनीज गवर्नमेंट होगी, जो कि चाइना कोशिश कर रहा है, बहुत सारी मीटिंग्स कर चुका है ऑलरेडी तालिबान की गवर्नमेंट के साथ। China wants to make a pipeline through Afghanistan into Iran. Iran is a very good country जहां पर नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज्यादा है। आपको पता है नेचुरल गैस, आपको पता है कि oil reserves and natural gas के लिए ईरान ऑब्वियसली जाना जाता है। तो ईरान से अगर डायरेक्टली पाइपलाइन मिल जाती है चाइना को, तो चाइना की जो डिपेंडेंस है बहुत ज्यादा रशिया के ऊपर, जो गिव एंड टेक रिलेशनशिप है रशिया से, उसको भी चाइना एनकाउंटर कर सकता है। देखो ये बहुत बड़े, मैंने ऑलरेडी आपको बताया था कि रशिया और चाइना ऑलरेडी बहुत बड़े बड़े मेजर पावर्स हैं और आगे चल के इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होना श्योर है, क्योंकि रशिया की जो मंचूरिया वाली प्रोविंस है आपको पता है वो चाइना का हिस्सा हुआ करती थी और चाइना में कई बार उसके लिए डिमांड आ चुकी है कि मंचूरिया की प्रोविंस को वापस लाना चाहिए। ठीक है, जैसे हमारे यहाँ पर आप देखो पा-, पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई किया कश्मीर को इलीगली, तो हमारे यहाँ हमेशा एजेंडा में रहता है सरकार के कि पीओके की जो टेरिटरी है उसको वापस लाया जाए और कोशिशें उसके लिए चल भी रही है। ठीक उसी तरीके से चाइना में भी होता होगा, हर कंट्री में होती है ये चीजें। तो रशिया और चाइना कॉन्फ्लिक्ट में आगे चल के आने वाले दोनों कंट्रीज को पता है। तो if this pipeline comes in effect और ईरान से डायरेक्ट जो है ऑयल एंड नेचुरल गैस जाने लगा चाइना, तो रशिया को बहुत अच्छे से एनकाउंटर कर सकता है चाइना। नाउ अगर आप रशिया चाइना के पर्सपेक्टिव से देखो तो सेंट्रल एशिया की जो ये कंट्रीज है, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये सारी कंट्रीज जो हैं यहाँ पर कभी रशिया का बहुत ज्यादा दबदबा हुआ करता था। थोड़ा सा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव आपको बताता हूँ। रशिया का पार्ट हुआ करती थी ये सारी कंट्रीज, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ये सारी कंट्रीज जो हैं ये बेसिकली यूएसएसआर जब एम्पायर था पूरा उसकी पार्ट हुआ करती थी। फिर फाइनली जब यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हुआ 1991 में तो ये अलग कंट्रीज बन गई, लेकिन फिर भी इन पर जो दबदबा था वो रशिया का था। सेंट्रल एशिया में रशिया की बहुत स्ट्रॉन्ग होल्ड पोजीशन थी। बट अभी क्या हुआ है, जब से रशिया थोड़ा इकोनॉमिक वीकनेस हो गई है रशिया में, वॉर में जाने के बाद यूक्रेन से बहुत सारे सैंक्शंस लग गए हैं, तो रशिया की ओवर डिपेंडेंस हो गई है चाइना के ऊपर। अब क्या है कि सेंट्रल एशिया में चाइना का टिल्ट जो है वो साफ देखने को मिल रहा है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू चाइना ने काफी ज्यादा इन्वेस्ट कर रखा है सेंट्रल एशिया के अंदर में। अब बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू जब चाइना यहाँ पर इन्वेस्ट करने लगा है तो ये सारी कंट्रीज का जो टिल्ट रशिया की तरफ था वो अब मुड़ करके चाइना की तरफ होने लगा है। Now another thing if you know कि चाइना क्या कर रहा है, तुर्कमेनिस्तान से पाइपलाइन निकाल रहा है और कजाकिस्तान से होते हुए सीधा ये पाइपलाइन जो है वो चाइना के अंदर में जाएगी। अब अगर ये पाइपलाइन बन जाती है तो सेंट्रल एशिया में चाइना की पकड़ बहुत ज्यादा मजबूत हो जाएगी। आई होप आपको अभी तक इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। अगर अब रशिया के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखोगे तो रशिया का कोई भी डायरेक्ट बॉर्डर Afghanistan के साथ तो नहीं लग रहा है, तो फिर रशिया के लिए Afghanistan इतना इंपॉर्टेंस क्यों रखता है? देखो सेंट्रल एशिया में ऑलरेडी रशिया को डायरेक्ट एक्सेस है और सेंट्रल एशिया में अब जो रशिया का जो डोमिनेंस है वो खत्म होते जा रहा है। बाय लैंड जो है रशिया कभी भी इन्वेड नहीं कर सकता Afghanistan को। रशिया ने एक बार ट्राई किया है जहां पर इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज ने रशिया की बहुत ज्यादा हेल्प की थी जब रशिया ने इन्वॉल्व किया था खुद को Afghanistan के अंदर में, लेकिन फिर रशिया को रिट्रीट करना पड़ गया था वहां पर because of the extreme terrorist group in Afghanistan. कई सारी ग्रुप्स खड़े हो गए थे उसमें और इन सारे ग्रुप्स को मिला करके मुजाहिदीन कहा जाता है। मुजाहिदीन बेसिकली क्या है? मुजाहिद वो है जो इस्लाम के लिए लड़ाई लड़ते हैं, तो मुजाहिदीन कहते हैं इनको। और ये ना बहुत सारे ग्रुप्स हैं जो आज अपने डोमिनेंस के लिए Afghanistan में आपस में लड़ रहे हैं और उनमें से जो सबसे प्रमुख ग्रुप है वो तालिबान है। और इसीलिए तालिबान ने पूरे Afghanistan पर, क्योंकि वो काफी ताकतवर था, उसने कब्जा कर लिया, क्योंकि अलकायदा जो है वो वीक हो गया। When al Qaeda got after Osama bin Laden जो है अलकायदा काफी वीक हो गया, तो फिर वो उसको ड्राइव आउट कर दिया गया तालिब Afghanistan से। और इन सारे आप समझ लो स्मॉल और लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट आप बस इतना समझ लो कि ये सारे ग्रुप्स को खड़ा किसने किया Afghanistan के अंदर में? यूएस ने खड़ा किया है। क्योंकि जब रशिया था Afghanistan के अंदर में और जो गवर्नमेंट स्थापित की थी रशिया ने वो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी, तो उनके खिलाफ ही ये सारे ग्रुप्स मुजाहिदीन जो हैं वो खड़े हुए थे। बट इनको आर्म्स पैसा जो है वो यूएसए ने दिया था, लेकिन वही यूएसए की जो अपनी पॉलिसी हमेशा उस पर ऊपर बैकफायर कर जाती है, तो वही हुआ था, यहाँ पर बैकफायर कर गई थी। ये सारे ग्रुप्स यूएस से भी बाद में लड़ने लगे थे और फाइनली उन्होंने यूएस को भगा दिया Afghanistan से। तो रशिया का जो डोमिनेंस था सेंट्रल एशिया पे, उसकी वजह से Afghanistan को रशिया कभी भी इन्वेड कर सकता था, बट अब वो डोमिनेंस खत्म हो चुका है सेंट्रल एशिया से रशिया का, to be very close. Now Russia के लिए Afghanistan एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अब आपको मैं बताता हूँ चेचन जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, चेचन जो प्रोविंस है रशिया का, अब आप इतना समझ लो कि चेचन जो प्रोविंस है रशिया का, वो चेचन प्रोविंस खुद को रशिया से अलग करना चाहता है और वहां पर चेचन प्रोविंस में बहुत बार प्रोटेस्ट हो चुके हैं। प्रोटेस्ट तो छोड़ो, कई बार बहुत बड़ी बड़ी आतंकवादी घटनाएं भी हो चुकी हैं। अब 2002 में इसी चेचन प्रोविंस में एक बहुत बड़ी घटना हो गई थी और एक स्कूल में 170-200 लोग को जो है मार दिया गया था चेचन टेररिस्ट ग्रुप्स द्वारा। अब चेचन टेररिस्ट ग्रुप्स का जो प्रमुख है वो Afghanistan में ट्रेन हुआ है और अभी दुनिया भर में जितने बड़े बड़े टेररिस्ट हैं वो सारे Afghanistan में ट्रेन हुए हैं और पाकिस्तान में या तो शरण लिए हुए हैं या दुनिया भर में ये बैठे हुए हैं।
Afghanistan जो है इसको कहा जाता है हेवंस ऑफ टेररिस्ट। टेररिस्ट के लिए एक बहुत सेफ प्लेस है जहां पर ये टेररिस्ट जा करके बहुत बड़ी ट्रेनिंग ले सकते हैं, बिकॉज यहाँ पर कई सारे एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स हैं, मैंने जैसे आपको बताया। अब Afghanistan की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है ना कि यहाँ पर कोई सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं है, क्योंकि जो Afghanistan के मोस्टली गांव हैं, पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन Afghanistan की उन्हीं गाँवों में रहती है, और ये गाँव इतने ज़्यादा आइसोलेटेड है मेन सिटीज़ से कि यहाँ पर गवर्नमेंट के जो स्कीम्स हैं, जो पॉलिसीज हैं, वो पहुँचना बहुत मुश्किल है। और आज तक कोई प्रॉपर गवर्नमेंट आ नहीं पाई Afghanistan के अंडर में, ना कोई प्रॉपर एड मिल, मिल पाई है Afghanistan को किसी बाहर की कंट्रीज से। तो ये जो गाँव है, यहाँ पर जो ट्राइब्स हैं वो ट्राइब्स बहुत पावरफुल हैं, वो अपनी समानांतर सरकार चलाते हैं एक तरीके से आप समझ लो। इसलिए ट्राइबल्स ना जो भी ये चाहते हैं वो करते हैं। तो यहाँ पर किसी के लिए ट्रेनिंग आकर के लेना या किसी के लिए किसी बड़े आतंकवादी के लिए शरण लेना Afghanistan में बहुत ईजी है। और उसको चेचन वाले अपने प्रोविंस को लेकर के रशिया जो है बहुत परेशान रहता है Afghanistan से, क्योंकि चेचन, अ, जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं उसके मोस्ट ऑफ द आतंकवादी जो हैं वो Afghanistan ट्रेंड आतंकवादी हैं। और इसीलिए अगर Afghanistan को न्यूट्रलाइज करना है रशिया को, तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट है Afghanistan के अंदर में वो रशिया की प्रो गवर्नमेंट होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है रशिया के लिए। सो, ये था पूरा Afghanistan का जियोपॉलिटिकल लोकेशन, Afghanistan की इंपॉर्टेंस प्रेजेंट डे कॉन्टेक्स्ट में। अब प्रेजेंट डे कॉन्टेक्स्ट में अगर आप अफ-, Afghanistan की रेलेवेंस देखोगे तो शायद Afghanistan की रेलेवेंस सबसे ज्यादा किसके लिए है इंपॉर्टेंट, इंडिया के लिए। और इसीलिए इस पूरे वीडियो का पर्पस यही था। आई होप आपको ये पूरी वीडियो समझ में आई होगी। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.